आज हम बनाएंगे crispy fried chicken, जो कि बिल्कुल KFC style chicken popcorn होगी और इसे बच्चे खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आप बाहर से ख़रीदेंगे तो ये ज़्यादा अमाउंट में आपको बहुत ही कम क्वांटिटी मिलेगी, तो इसलिए आज हम इसे घर में बनाएंगे, जो कि बिल्कुल अंदर से जूसी होगी और बाहर से होगी क्रिस्पी एंड फ्लेकी, बिल्कुल KFC style. तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स। तो आप सबको नमस्ते and welcome to my channel. So friends, इस रेसिपी के लिए सबसे पहले आपको एक मसाला बना करके रेडी कर लेना है, जिसे हम बोलते हैं पेरी पेरी। तो आपको ग्राइंडर में सबसे पहले डालना है powdered sugar, salt, onion powder, फिर हम इसमें डालेंगे गार्लिक पाउडर, अब डालेंगे रेड चिली पाउडर, अब डाल देते हैं इसमें आमचूर पाउडर, साथ ही साथ जाएगा कश्मीरी लाल मिर्च, डालेंगे इसमें ऑरिगेनो और लास्ट में इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर। इन सब मसालों को आपको इसको ग्राइंड करके रेडी रख लेना है और ये आपका बन गया पेरी पेरी मसाला, जिसे हम यूज़ करेंगे चिकन को मैरिनेट करते टाइम भी और जब हम chicken popcorn सर्व करेंगे तो उसमें भी ये सीजनिंग डाल करके सर्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है चिकन के बोनलेस पीसेस। तो अब इन चिकन पीसेस को हम मैरिनेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे सॉल्ट और अब इसमें डालेंगे पेरी पेरी मसाला, जो हमने पहले ही बना लिया था, तो वो पेरी पेरी मसाला भी इसमें डाल देंगे, जिसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साथ ही साथ इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और फिर यहाँ पर हम ऐड कर देंगे लेमन जूस। तो इन सब इंग्रेडिएंट्स को डालने के बाद आपको चिकन में इसे अच्छी तरह से कंबाइन कर देना है फ्रेंड्स, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसे 10 टू 15 मिनट्स के लिए आप रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। तो यहाँ 15 मिनट के बाद फ्रेंड्स आपको लेना है यहाँ पर मैदा और मैदे में हम ऐड कर देंगे सॉल्ट एज अ सीजनिंग के तौर पे। आप चाहे तो यहाँ पर पेरी पेरी मसाला भी ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरह से मैदे में नमक मिक्स हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब जो मैरिनेटेड चिकन है वो हम लेंगे, उसको इसमें डालने के बाद अच्छी तरह से हम फ्लावर से पहले कोट कर लेंगे। तो जब आप इसे कोट करें उसके बाद मैं यहाँ पर एक झारा ले रही हूँ और जो एक्सेस फ्लावर है उसे आप इस तरह से हिलाते हुए गिरा देंगे नीचे और उसके बाद इमीडिएटली आप इसे आइसी वाटर में, जो कि बहुत है चिल्ड वाटर है, उसमें आप इसे डिप कर देंगे। डिप करने के बाद आप वापस इसे निकालते हुए वापस से आप इसे डाल देंगे मैदे में। तो मैदे में डालने के बाद आपको मैदा वापस से इसमें अच्छी तरह से कोट करना है और कोट करते टाइम आप इसे हल्का हल्का इसे प्रेस करेंगे ताकि मैदा अच्छी तरह से उस चिकन के पीसेस में लग जाए।
यहाँ मैं एक चिकन पीस को उठाती हूँ और इसे झर्रा करके आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से इसमें फ्लेक्स बनने लगे हैं। तो इसी तरह का ही फ्लेकी टेक्सचर आपको चाहिए होगा। तो अभी तो इसमें काफ़ी एक्सेस अमाउंट में मैदा लगा है, तो इन मैदा को हटाना भी ज़रूरी है। तो आपको सारे जो चिकन पीसेस है वो आपको एक स्ट्रेनर में ले लेना है और उसे शेक करते हुए उसका एक्सेस मैदा जो है उसको झाड़ लेना है। जब आप एक्सेस मैदा को झाड़ लेंगे तो जो मैदा आपके चिकन पीसेस में लगा हुआ होगा वही आपको फ्लेकी टेक्सचर देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा फ्लेकी टेक्सचर आ चुका है। इसी तरह ही आप अपने चिकन पीसेस को रेडी कर सकते हैं और उसके बाद हम इसे करेंगे डीप फ्राई। तो यहाँ पर मैंने तेल ले लिया है और इसे गर्म कर लिया है। सो फ्रेंड्स, चिकन तलते टाइम आपका जो फ्लेम है वो मीडियम टू हाई होना चाहिए। सिंस चिकन ऑलरेडी ठंडे हैं तो अगर आप एक बार में ज़्यादा चिकन डालते हैं तो आपका तेल ठंडा हो जाएगा और वो सही से चिकन को फ्राई नहीं करेगा। तो आपको बैच वाइज में चार से पाँच या पाँच से छः चिकन पीसेस ही डालने हैं और उसके बाद इसे आपको डीप फ्राई कर लेना है। इसी तरह से ही जैसा आप देख रहे हैं, आपको चिकन को इस तरह से टर्न करते हुए दोनों साइड्स को अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होते तक डीप फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितना फ्लेकी टेक्सचर वाला chicken popcorn बन करके तैयार है। बिल्कुल KFC स्टाइल है और खाने में भी उतना ही वैसा ही टेस्ट आता है जैसा कि आप बाहर इसे खाते हैं। तो यहाँ पर हमारा chicken popcorn बन करके तैयार है। तो अभी हम इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह ही आपको बैच वाइज सारे चिकन पीसेस को डीप फ्राई कर करके रेडी रख लेना है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आप इन चिकन पीसेस को लंबे टाइम तक रख सकें तो इसका एक ही ज़रिया है कि आप इसे फ्रीज़र में डालें। फ्रीज़र में भी जब अगर आप इसे डालेंगे तो इसका भी रखने का एक तरीका है। जो भी आपके फ्लेकी चिकन है उसे आप एक गैप गैप में रखें ताकि बाद में ये एक दूसरे से चिपक करके ये टूटने के नौबत में ना आ जाए। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा गैप रखते हुए इसे रेक्टेंगुलर वाले बॉक्स में इस तरह से रखें कि आप इसे बाद में जब चाहें उसके बाद आप डीप फ्राई करके इसे इंजॉय कर सकें। लेकिन हाँ, थोड़ा सा टेक्सचर में फ़र्क आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर हमारा tasty crunchy crispy chicken popcorn बनकर के तैयार है। और सर्व करने से थोड़ी देर पहले हम इसमें डालेंगे पेरी पेरी पाउडर और उसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और उसके बाद ही इसे सर्व करेंगे। सो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको ये रेसिपी काफ़ी पसंद आई होगी और आप भी घर पे ज़रूर इसे ट्राई करेंगे। और साथ ही साथ रमज़ान भी आ रहा है तो रमज़ान के दिनों में भी आप इसे बना करके इंजॉय कर सकते हैं। So friends, thank you so much for watching. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक एंजॉय chicken popcorn.